नमस्का दोस्तों, competition community में आप सभी का फिर से बहुत-बहुत स्वागत है और मैं हूँ खुश्बुसा हूँ लोग पर्वों की इस कड़ी में आज हम गोधन, गोवर्धन और अनकी पूजा का सबसे बड़ा पर्व देवारी के बारे में बात करेगे जिसे 36 गड़ अंचल में मुख्य रूपसिक किसानों एवं चरवाहू के द्वारा दिवाली के दूसरे दिन अठाद कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा के दिन धूम धाम से मनाया जाता है वैसे तो शेहरी छेतर में दिवाली को लक्ष्मी पूजा कहा जाता है लेकिन लोकंचल में दिवारी के दिन ही लक्ष्मी पूजा की जाती है हाँ दोनों की लक्ष्मी की परिभाशा अलग अलग होती है जहां शेहरी छेतर में लक्ष्मी का अर्थ धन और अभूशड है तो वही दूसरी ओर ग्रामिड छेतर में लक्ष्मी का अभिप्राय पशुधन है तो इस प्रकार से इस दिन विशेश तौल पर पशुधन की पूजा की जाती है पराडी कथानु सार जब स्री कृष्ण ने ब्रजवासियों से इंद्रदेव के इस्थान पर गोवर्धन परवत की पूजा करने को कहा तब इंद्रदेव ने क्रोधित होकर मुसलाधार वर्षा प्रारंब कर दी थी फिर श्री कृष्ण ने लगातार साथ दिनों तक गोवर्धन परवत को अपनी कनिस्थ उंगली में उठा कर ब्रजवासियों को इस मुसलाधार वर्षा से बचाया था और उन्हें गोवर्धन परवत के नीचे शरंडी थी जब ब्रह्मा जी ने इंद्रदेव को बताया कि स्री कृष्ण को साधारन मनुष्य नहीं बलकि स्री विष्णू के अवतार है तब इंद्रदेव अपने इस कारे पर बहुत लज्जित हुए और उन्होंने स्री कृष्ण से शमा याचना की और तब से इस दिन मनुष्य को अन, पशू को चारा और परियावरण को शीतल जल और पवन देने वाले गोवरधन परवत को धन्यवादर पित करने के लिए प्रती वर्ष गोवरधन की पूजा की जाती है और इसे अनकुट उत्सव के रूब में मनाया जाता है इस सौसर पर ग्रामिड अंचल में कोठी अर्था जहां पशूधन को रखा जाता है उसकी छबाई पुताई की जाती है और उसकी दिवारों पर चित्रकारी की जाती है लोग समाज में इसे हाथा देना कहते हैं ऐसी लोग मान्यता है कि हाथा दिये बिना पशूधन को खिचडी नहीं खिलाया जा सकता और पशुधन को खिचड़ी खिलाये बिना घर का मुख्या जल भीग रहन नहीं करता इसके लिए घर में नए चावल की किचड़ी, पाँच प्रकार की सबजी, कोड़ा, तुमा, रख्या, कुचई कांदा, जीमी कांदा से मिली हुई कड़ी, बरा और सोहारी बनाया जाता है इधर एक ओर सुबह से ही पश्वो को नहलाया धुलाया जाता है और उसके बाद दोपहर में बरदी धसने की रस्म की जाती है जिसमें पूरा गाउ भर का पसुधन एक साथ गाउ की गली में प्रवेश करता है उसके बाद इन पश्वो को कोठी में लिजा कर बान दिया जाता है और उन्हें सिंदूर, फूल और माला से सजाया जाता है इसके साथ ही कोठी के बाहर और घर के आंगन में गोवर से गोवर्धन की प्रतिमा अर्थात गोवर्धन बनाया जाता है ये प्रतिमा कहीं लेट हुए मनुष्य की आकृती की बनाई जाती है तो कहीं श्रीकृष्ण के द्वारा कनिस्ट उंगली में गोवर्धन परवत को उठाए हुए पूरा दृष्य ही बना दिया जाता है इसे फूल, पत्ती और विबिन सजावटी वस्तुओं से सजाया जाता है और इस प्रतिमा के बीचों बीच नाभी में कटोरी रखकर उसमें दिया जलाया जाता है फिर रात्री में जहां गोवर्धन की प्रतिमा बनाई गई है बहाँ पर कुल देवता, गोवर्धन और पशुधन की पूजा की जाती है इस आउसर पर गोवर्धन का गीद गाते हुए गोवर्धन की प्रतिमा की साथ बार परिक्रमा की जाती है उन्हें सिल्यारी का फूल चढ़ाया जाता है और अनकूट का भोग लगाया जाता है और फिर गोवर्धन जवाने के बाद पशुधन को खिचडी, कड़ी, बरा और सोहारी खिलाया जाता है और उसके बाद सभी लोगों के द्वारा प्रसात के रूप में इस भोग को ग्रहन किया जाता है गोड़न और पशुधन की पूजा के बाद सोहाई बानने का रस्म किया जाता है सोहाई एक प्रकार की माला होती है जिसमें मयूर पंग को पलास के जड़ों की रस्ती से बुना जाता है इस सोहाई को घर के आंगन में चौक पूर कर उसके उपर गायों के गले में बांधा जाता है ऐसा लोग विश्वास है कि सोहाई बानते समय गाये गोबर करते तो पूरा घर परिवार धन धान्य से परिपुन हो जाता है सोहाई बानने के रस्म के बाद गहिरा समुदाई के लोगों के द्वारा राउत नाचा का आयोजन किया जाता है आकरशक वेश भूसा, सजी हुई लाठी और दोहे गाते हुए इस राउत नाचा को पुर्शों के द्वारा किया जाता है जिसे देखने के लिए पूरा गाउन ही उमड़ा रहता है और फिर अंतिम में गोबर्धन खुदाने का रस्म किया जाता है इस आउसर पर ग्राम के देवता सहडा देव जिसका इस्थान या तो दयान में होता है या तो गाउन के अंतिम छोर में होता है उनकी प्रतिमा के समक्ष भी गोवर्ण से गोवर्धन की प्रतिमा बनाई जाती है और इस प्रतिमा के बगल से गाउं के सभी पश्वों को निकाला जाता है इन पश्वों में से किसी कभी पैर उस गोवर्धन की प्रतिमा पर नहीं पढ़ता फिर भी इस रस्म को गोवर्धन खुदाना कहते हैं क्यों क्योंकि इस समय गोबर से बना हुआ गोवर्धन ही केवल गोवर्धन नहीं रह जाता बलकि जहां जहां पशुव का पैर पड़ता है वो पूरी भूमी अठात पूरा सहडा चौंक ही गोवर्धन की पावन भूमी में बदल जाता है गोवर्धन खुदाने के रस्म के बाद सभी ग्राम वासियों के द्वारा गोबर से बने गोवर्धन का टीका आशिरवात के रूप में लगाया जाता है और इस प्रकार से पूरे ग्रामिड अंचल में सामोही ग्रूप से दिवारी का पर्व मनाया जाता है दिवारी के पर्व को मनाने के बाद दिवारी के दूसरे दिन यादो समुदाई के लोगों के द्वारा दैहान में मातर तिहार मनाया जाता है दैहान बो इस्थान है जहां चरवाहे गाउं के सभी पश्वों को चराने ले जाने के लिए एकत्रित करता है इस परव के अउसर पर यादो समुदाय के लोगों के द्वारा खोड़ हर देव की पूजा की जाती है जो की पांच फुट लंबी और एक फुट चोड़ी एक विशेश प्रकार की लखड़ी होती है जिसे दैहान के बीचों बीच इस्थापित किया जाता है मातर को मातर जगाना भी कहते हैं तो क्या ये माता को जगाने का परव है नहीं बास्तों में मातर शब्द का अर्थ मातर शक्ती होता है और खोड़ हर शब्द की उतपत्ती खांड़ा शब्द से हुई है जिसका अर्थ तलवार होता है तो इस प्रकार से यहां माता को जगाने का नहीं बलकि मातरी शक्ती को जगाने का पर्व हैं जिसमें मातरी शक्ती तलवार के प्रतीक के रूप में खोडहर देव की पूजा की जाती है और उनसे पशुधन की रक्षा की कामना की जाती है खोड़र देव की पूजा के बाद यादो समुदाई के लोगों के द्वारा हाथ में डंडा लिये सामोही कुरूप से नुर्त्य का आयोजन किया जाता है और उसके बाद पशवो को दोड़ खिलाया जाता है इस खेल को देखने के लिए दैहान में पूरा गाउन ही एकत्रित हो जाता है इस आउसर पर खोड़र देव के समक्ष कलगीदार मुर्गे को बली देने के लिए उसकी पूजा की जाती है उसे टीका लगाया जाता है और फिर उसे बोरे में भर दिया जाता है बोरे में भरे हुए इस मुर्गे को जमीन से घसीटते हुए पशवो के बीज से दैहान के अंटिम छोड तक लेकर जाया जाता है पीडा में यह मुर्गा जोड़ोड से आवास करने लगता है और इस आवाज को सुनकर पशों के कान चोकनने हो जाते हैं इस आवाज को अपने दुश्मन की आवास सुनकर दैहान के सारे पशु उस मुर्गे के पीछे भागने लगते हैं और इस प्रिकार पूरा दैहान गाए, बैल, भैस, मुर्गा और भैस से चिलाते हुए बच्छुरू, पंड्रू के साथ ही साथ भीड के सम्वे स्वर से बूझ उटता है दैहान के अंटिम छोर में पहुस्ते पहुस्ते मुर्गे की मृत्यू हो जाती है और वो चिलाना बंद कर देता है जिससे पशु को विश्वास हो जाता है कि उनका दुश्मन या तो भाग गया है या तो मर गया है और उसके बाद अपनी बर्दी को बचा लेने के गर्व के स विजय मुद्रा में सभी पशु बिखर बिखर कर वापस दैहान में लोटते हैं तो इस प्रकार से पश्वों के अंदर दुश्मन से लड़ने की चेतना जागृत करने के लिए या फिर मैं ये कहूं कि उनमें जोश और उनमाद भरने के लिए उन्हें सामोहिक रूप से ड साथ के रूप में खीर खिलाया जाता है तो इस प्रकार से पशु धन के महापर्व दिवारी और मातर तिहार को लोग अंचल में सामोहिक रूप से मनाया जाता है आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा 36 गर लोग अंचल में मनाये जाने वाले और भी लोग परवो को गहराई से जानने के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए हर शनीवार रात 8 बजे धन्यवाद